नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करेंगे हम लोग यहाँ पर टारगेट CG S I, यानी कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, और इसी कड़ी में आज हम लोग यहाँ पर रीजनिंग का लेक्चर नंबर सेवन डिस्कस करने वाले हैं। तो क्या कुछ खास रहने वाला आज के सेशन में, यदि मैं इसकी चर्चा करूं तो आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर मैथमेटिकल ऑपरेशंस पर बेस्ड वेरियस एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों की चर्चा करेंगे। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर अप्रोच हमारा क्या होना चाहिए जिससे हम क्वेश्चंस को कम से कम समय में बना पाएं, साथ ही साथ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जिससे हमारे एग्जाम में गलतियां होने के चांसेस ना के बराबर हो। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आज हम लोग यहाँ पर ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करें ऑर्डर एंड रैंकिंग की तो हिंदी में हम इसे क्रम व्यवस्था के नाम से जानते हैं। और यह चैप्टर क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है यदि मैं इसकी चर्चा करूं तो यहां से आप न केवल क्रम व्यवस्था के प्रश्नों को बनाना सीखेंगे, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो बैठक व्यवस्था यानी कि सिटिंग अरेंजमेंट पर बेस्ड बेसिक कॉन्सेप्ट भी आपका यहां से डेवलप होता हुआ दिखाई देगा। यानी कि बेसिकली यहां पर हम पर्संस के अरेंजमेंट की बात करने वाले हैं। तो बात करें आज के सेशन की तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। यहाँ पर हम सीधे प्रश्नों की चर्चा करेंगे और प्रश्न में ही हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैथमेटिकल ऑपरेशन के साथ शुरुआत करते हुए इसके बेसिक कॉन्सेप्ट और अप्रोच की चर्चा करेंगे। तो यदि मैं बात करूं यहाँ पर पहले प्रश्न की तो पहला प्रश्न यहाँ पर आपको पंजाब पुलिस एसआई 2017 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न देखने को मिल रहा है। यदि मैं बात करूं प्रश्न की तो प्रश्न को हल करने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं, जैसा कि मैंने आपको सेशन के स्टार्टिंग में ही बताया। तो अगर मैं बात करूं बेसिक कॉन्सेप्ट की तो जब हम लोग मैथमेटिकल ऑपरेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस को हल करेंगे तो हम लोग यहाँ पर जो रूल फॉलो करेंगे वो होगा आपका बोर्ड मास। बोर्ड मास की अगर मैं बात करूं तो बी का यहाँ पर तात्पर्य किससे है, ब्रैकेट से है। ओ का तात्पर्य यहाँ पर आपका ऑफ से है। डी की अगर हम बात करें तो डिवाइडेड बाय, एम की बात करें तो मल्टीप्लाई, ए की बात करें तो एडिशन और एस की बात करें तो सब्ट्रैक्शन। क्लियर? तो ये सीक्वेंस हमें फॉलो करना है जब हम प्रश्नों को क्या कर रहे होंगे, हल कर रहे होंगे। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर प्रश्न की। प्रश्न की यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस गिवन है, जैसे कि बोला गया है डिवाइडेड बाय का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, यानी कि जहां पर भी आपको डिवाइडेड बाय का साइन दिखाई देगा उसे हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई से सब्सटीट्यूट कर लेना है। इसके बाद अगर हम बात करें तो बोला है आपका मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, प्लस, यानी कि मल्टीप्लाई को हम लोग यहाँ पर चेंज करेंगे किसके साथ में, प्लस के साथ में। प्लस की अगर हम बात करें तो प्लस के लिए बोला गया है माइनस और माइनस के लिए बोला गया है यहाँ पर डिवाइडेड बाय। क्लियर? अब फटाफट से क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के लिए अप्रोच और कॉन्सेप्ट ये आपको यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जैसा कि यहाँ पर ब्रैकेट और ऑफ आपको देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन अगर हम बात करें तो डिवीजन भी है, मल्टीप्लिकेशन भी है, एडिशन भी है, सब्ट्रैक्शन भी है। तो इनका जो क्रम है यहाँ पर आपको दिया गया। तो सबसे पहले हम करेंगे डिवाइड। फाइव डिवाइडेड बाई टू की अगर हम बात करेंगे तो वैल्यू मिलेगी 2.5। इसको अगर हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितना, 10।
और यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो 16 प्लस 3 की बात करें तो 19 और 19 में से 10 घटाओगे तो वैल्यू मिल जाएगी 9, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यूपी पुलिस एसआई 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, बिल्कुल लेटेस्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। और अगर हम बात करें मैथमेटिकल ऑपरेशन की तो देखिए कितने अलग अलग तरीके से आपको यहाँ पर प्रश्न देखने को मिलेगा। इस बार यहाँ पर आपको अल्फाबेट्स दिए गए हैं और अल्फाबेट्स के लिए यहाँ पर आपको कुछ साइंस दिए गए हैं जो कि इंस्ट्रक्शन में यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो ए की अगर हम बात करें तो ए के लिए लिखा गया है कि ए किसको रिप्रेजेंट करता है, A stands for plus. B की अगर हम बात करें तो B stands for minus, C की बात करें तो सी स्टैंड्स फॉर मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर हमारे पास ये साइन हो जाएंगे देखने के लिए, क्लियर। अब अगर हम बात करें यहाँ पर सीक्वेंस की तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में से हम सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर वैल्यू मिल जाएगी हमें 14 प्लस यहाँ पर वैल्यू मिल जाएगी हमें 9 और माइनस का मिल जाएगा 6, यानी कि 14 प्लस 3 की बात करें तो 17 आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आसानी से चुटकियों में विद इन सेकेंड्स आप यहाँ पर क्वेश्चंस को बना पाएंगे। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आपको इक्वेशन थोड़ी लंबी या लेंदी आपको देखने को मिल रही है, तो कैसे आसानी से हम इसको बना सकते हैं इसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। तो अगर मैं डी की बात करूं सबसे पहले तो डी का अर्थ यहां पर आपको देखने को मिल रहा है डिवाइडेड बाय यानी कि डिवीजन। ए की अगर मैं बात करूं तो ए का मीन्स एडिशन, जहां जहां पर ए है वहां वहां हम क्या कर लेंगे, यहां पर प्लस का साइन लगा लेंगे। इसके बाद यदि मैं यहाँ पर सी की बात करूं तो सी स्टैंड्स फॉर मल्टीप्लीकेशन, तो जहां जहां आपको सी देखने को मिल रहा है वहां वहां हम लोग मल्टीप्लाई का साइन लगा लेंगे। और बी की अगर मैं बात करूं तो बी के लिए यहाँ पर आपको बोला गया सब्ट्रैक्शन, यानी कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, माइनस का साइन लगा लेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना था, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग सबसे पहले हमें डिवाइड करना था, यानी कि 27 डिवाइडेड बाय 3 की बात करें तो यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी 9, प्लस का हो जाएगा 5, और ब्रैकेट को भी अपने को क्या कर लेना था, सॉल्व कर लेना था। ब्रैकेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्लस का हो जाएगा आपका 54, माइनस का हो जाएगा 15, प्लस का हो जाएगा, यहाँ ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा 3, और यहाँ पर हो जाएगा आपका मल्टीप्लाइड बाय 6। अब अगर हम यहाँ पर बची हुई इक्वेशन की बात करें तो सबसे पहले हमें क्या कर लेना है, मल्टीप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपको 18 देखने को मिलेगा, ये हो जाएगा आपका इस प्रकार से, क्लियर। इसको जब आप यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ये है आपका 15 और 9 5 14, यानी कि इसमें से एक घटा दें तो ये बन जाएगा 53 और ये हो जाएगा प्लस का 18, यानी कि इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी 71, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, क्लियर। तो आसानी से बना सकते हैं, क्वेश्चन कितनी भी लंबी हो आपको क्या करना है, सेम प्रक्रिया को फॉलो करना है और आसानी से आपको प्रश्न बनता हुआ दिखाई देगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की। देखिए ये तो हो गई बात किसकी, कॉन्सेप्ट की। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी अप्रोच की भी चर्चा करेंगे। जब हम अप्रोच की बात करते हैं यहाँ पर आपको एक अलग प्रकार से प्रश्न देखने को मिल रहा है, यानी कि इस बार हमें क्या करना है, दो साइन को आपस में इंटरचेंज करना है या सब्स्टिट्यूट कर देना है एक दूसरे से, ठीक है। अगर हम दो यहाँ पर गिवन साइंस को क्या करते हैं, इंटरचेंज करते हैं, तो ऑप्शन में आपको दिए गए कि कौन कौन से साइन को आपको इंटरचेंज कर लेना है। तो ऐसे प्रश्नों में सबसे पहले हमें क्या करना होता है, डिवीजन वाले साइन को देखना होता है।
और जैसे कि यहाँ पर आपको एक होल नंबर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अगर हमें डिवीजन वाले साइन को इंटरचेंज करने के बाद एक होल वैल्यू मिलती है तो हम उसे कैरी फॉरवर्ड करेंगे, यानी कि उस हम इक्वेशन के साथ में जाएंगे। अदरवाइज हम क्या करेंगे, उस ऑप्शन को फिलहाल के लिए होल्ड पर छोड़ देंगे। तो जैसे कि अगर मैं बात करूं माइनस को अगर मैं यहाँ पर इंटरचेंज करता हूं डिवीजन के साथ में, तो आपको थ्री डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फोर यानी कि एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं देगी, इसलिए इस, इस पर्टिकुलर ऑप्शन को फिलहाल के लिए हम क्या कर देंगे, होल्ड कर देंगे। इसके बाद यदि मैं यहाँ पर बचे हुए विकल्पों की बात करूं यानी कि प्लस और माइनस, तो यहाँ पर अगर हम माइनस करते हैं, यहाँ पर अगर हम प्लस करते हैं तो 24 डिवाइडेड बाई 6 की अगर मैं बात करूं तो वैल्यू मिल जाएगी 4, और 4 इंटू ट्वेल्व करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें यहाँ पर 48। क्लियर। अब 48 की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका 7 माइनस का 3 और प्लस का 48, यानी कि हमें यहाँ पर 29 बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। यानी कि अब हम चर्चा करेंगे अगले विकल्प की। अगले जब हम विकल्प की बात करते हैं तो अगले विकल्प में मल्टीप्लाई को बोला गया है किसके साथ इंटरचेंज करने के लिए, माइनस के साथ, यानी कि यहां पर हम लिख देंगे माइनस, यहां पर हम लिख देंगे मल्टीप्लाई। क्लियर। तो ये वैल्यू बन जाएगी कितनी, 21। और यहां पर अगर हम बात करें माइनस, यहाँ पर अगर हम बात करें 24 डिवाइडेड बाई 6 की तो हो जाएगा माइनस का 4, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा माइनस का 12, यानी कि इक्कीस में से 4 घटाओगे 17, 17 में से 12 घटाओगे तो आपको मिलेगा 5, यानी कि यहाँ पर भी आपको 29 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। क्लियर। इट मीन्स अब हमारे पास बच गए दो विकल्प, एक जिसको हमने होल्ड पे रखा और एक लास्ट वाला। तो होल्ड वाले को हम क्या करेंगे, लास्ट में चेक करेंगे, इससे पहले हम ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी की यदि मैं यहाँ पर बात करूं तो ऑप्शन नंबर डी में क्या बोला गया, ऑप्शन नंबर डी में प्लस और मल्टीप्लाई को आपस में इंटरचेंज करने के लिए बोला गया है। तो यहाँ पे हम रखेंगे किसको, मल्टीप्लाई को, और यहाँ पे हम रखेंगे किसको, प्लस को। तो ये वैल्यू मिल जाएगी हमें कितनी, 4, यहाँ पे मिल जाएगा माइनस, ये हो जाएगा आपका 12, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्लस का 12, सॉरी सात तिरिक इक्कीस, यहाँ पर मिलेगा आपको 21। क्लियर। तो 21 माइनस फोर करेंगे तो मिल जाएगा कितना, 17, 17 प्लस 12 करोगे तो मिल जाएगा कितना, 29, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो सेम अप्रोच को हम लोग फॉलो करेंगे, यानी कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिवीजन वाले साइन के साथ में जाएंगे। अगर हम यहाँ पर माइनस को डिवाइडेड बाय के साथ क्या करते हैं, इंटरचेंज करते हैं, तो आप देख पा रहे हैं कि हमें एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि इस ऑप्शन को हमें होल, होल्ड नहीं करना है फिलहाल के लिए, क्या करना है, इस ऑप्शन के साथ में हम जाएंगे। जब हम इस ऑप्शन के साथ में जाएंगे तो यहाँ पर हम रखेंगे माइनस, तो ये वैल्यू बन जाएगी हमारी कितनी, 10, यहाँ पर हो जाएगा आपका टू इंटू थ्री और ये हो जाएगा एक सौ छह माइनस का तीन। तो इसके बाद अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हमें क्या कर लेना था, मल्टीप्लाई कर लेना था, तो थ्री टू हो जाएगा यहाँ पर सिक्स, ये हो जाएगा एक सौ छह माइनस छह करोगे तो सौ, प्लस का दस करोगे तो वैल्यू बन जाएगी एक सौ दस, यानी कि बिल्कुल आपका ये सही ऑप्शन बनता हुआ आपको दिखाई देगा। क्लियर। तो अप्रोच सेम है, किसी प्रश्न में आपको ज्यादा समय लग रहा है, किसी प्रश्न में आपको कम समय लग रहा है, यानी कि अगर इस आप अप्रोच के साथ जाते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होगा, आपके प्रश्न डिवाइडेड बाय वाले साइन के साथ ही बनते हुए नजर आएंगे। क्लियर। बात करते हैं अगले प्रश्न की।
देखिए, जब इस प्रकार के हम प्रश्न की बात करते हैं, एमपी सूबेदार एंड एसआई 2017, यानी कि ये भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर, प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन पर बेस्ड ये प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ साइन दिए गए हैं, तो ऐसे प्रश्नों में हमें क्या करना होता है, सबसे पहले जो प्रायोरिटी देनी होती है, जहां पर लास्ट में इक्वल्स टू होगा उस ऑप्शन को हम क्या करेंगे, पहले प्रायोरिटी देंगे, बाकी के ऑप्शंस को हम रखेंगे होल्ड पर। Minus divided by equals to, तो यहाँ हम रखें अगर माइनस, यहाँ रखें हम डिवाइडेड बाय, और यहाँ रखें अगर हम इक्वल्स टू, तो एट डिवाइडेड बाय वन की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा एट, और यहाँ पे सिक्सटीन माइनस एट की बात करें तो हमको देखने को मिलेगा एट, यानी कि इक्वेशन आपका बिल्कुल करेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? तो फटाफट से आप यहाँ पर क्वेश्चन को बना सकते हैं। अगले दिन प्रश्न की बात करूं तो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। उसी प्रकार का प्रश्न आपको यहां पर भी देखने को मिल रहा है। और अगर हम बात करें अप्रोच की तो इस बार हम जाएंगे ऑप्शन नंबर सी के साथ। ऑप्शन नंबर सी के साथ यदि हम जानते हैं और यहां पर हम रखते हैं इक्वल्स टू, तो हमें क्या देखने को मिलेगा, यहां पर देखने को मिलेगा मल्टीप्लाई और 15 मल्टीप्लाइड बाय 5 और माइनस का 2 करोगे तो कभी भी 1 देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि ये ऑप्शन फिलहाल के लिए क्या हो गया, एलिमिनेट। क्लियर? अब हम बात करेंगे अगले विकल्प की, तो अगले विकल्प में हम किसको चुनेंगे, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय वाले साइन को पहले यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, चुनेंगे, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी दोनों में देखने को मिल रहा है। तो यदि हम ऑप्शन नंबर बी की बात करें तो यहाँ पर हम रखेंगे डिवाइडेड बाय, यहाँ पर हम रखेंगे इक्वल्स टू और यहाँ पर हम रखेंगे प्लस। तो आप देख सकते हैं फाइव फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फाइव की बात करें तो हो जाएगा three equals to two plus one की बात करें तो हो जाएगा थ्री, यानी कि इक्वेशन आपकी बिल्कुल करेक्ट होती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि राइट आंसर की हम बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बात करेंगे अगले टॉपिक यानी कि ऑर्डर एंड रैंकिंग। इससे पहले कि हम लोग ऑर्डर एंड रैंकिंग की शुरुआत करें तो ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की चर्चा कर लेते हैं। तो ऑर्डर एंड रैंकिंग की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देना है कि हम फॉर्मूलों पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, हमें बेसिक कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए। और इसी बेसिक कॉन्सेप्ट की कड़ी में सबसे पहले हमें क्या जानना है, जब हम बात करते हैं लेफ्ट प्लस लेफ्ट की, यानी कि जब किसी व्यक्ति की पोजीशन हमें बाएं छोर से दी जाती है और एक और व्यक्ति जो उसके रेस्पेक्ट में कहां बैठा होता है, उसके बाईं ओर बैठा होता है। फॉर एग्जाम्पल हमने कहा एक व्यक्ति ए है जिसकी पोजीशन बाएं छोर से कितनी है, अट्ठारहवीं है, और एक दूसरा व्यक्ति बी है जो ए के बाईं ओर बैठा है कहां पर, चौथे स्थान पर। इट मींस ए और बी की भी अगर हम बात करें तो इनके बीच में हो जाएंगे कितने व्यक्ति, तीन व्यक्ति। ये हो जाएगा आपका बी। तो जब हमने कहा एक व्यक्ति की पोजीशन हमें लेफ्ट से पता है और दूसरे व्यक्ति की पोजीशन उसके रेस्पेक्ट में बाईं ओर है, तब जो हमें वैल्यू मिलेगी वो कैसे मिलेगी, वो वैल्यू मिलेगी हमें माइनस होकर के, और किस एंड से मिलेगी तो हमें मिलेगी लेफ्ट एंड यानी कि बाएं छोर से। जब किसी व्यक्ति की पोजीशन बाईं छोर से दी जाती हो और एक और व्यक्ति उसके रिस्पेक्ट में उसके बाईं ओर बैठा हो तो दूसरे व्यक्ति की पोजीशन हम माइनस करके निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, अगर हम बी की बात करें तो बी कहाँ बैठा है, ए के बाईं ओर चौथे स्थान पर बैठा है और एक स्थान हमें पता है कितना, अट्ठारहवां है।
इट मीन्स अगर हम बी के स्थान की बात करें तो हमें पता है कि बी का स्थान कहां से मिल जाएगा, हमें बाईं ओर से मिल जाएगा और कितना हो जाएगा, फोर्टीन्थ हो जाएगा। इसको ऐसे भी समझ सकते हो, अगर ये अट्ठारहवां था तो ये सत्रहवां हो जाएगा, ये सोलहवां हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रहवां और ये हो जाएगा चौदहवां, यानी कि फोर्टीन्थ। अब अगर दे देगा, मान लेते हैं कि पोजीशन हंड्रेड एंड सिक्स है और बी बैठा है सेवेंटी थर्ड पोजीशन पे to the left of A, तब आप क्या करोगे, तो आपको यहाँ पर इस तरीके से डंडियां खींच के गिनने की जरूरत नहीं, आप सीधे क्या करोगे, कॉन्सेप्ट को फॉलो करोगे और आंसर निकाल लोगे। क्लियर। इसी प्रकार जब हम बात करते हैं राइट प्लस राइट की, यानी कि हम जब दाहिने ओर से दाहिने ओर की बात करते हैं तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि जब किसी व्यक्ति की पोजीशन हमें दाहिने छोर से दी जाती है, मैंने कहा मान लेते हैं ये है व्यक्ति ए, इसकी पोजीशन दाहिने छोर से अट्ठारहवीं है और बी इसके दाहिनी ओर पांचवें स्थान पर बैठा है, यानी कि इनके बीच में व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, चार, ये हो जाएगा आपका बी। जब हम बात करेंगे बी की पोजीशन की तो बी की पोजीशन हम निकाल सकते हैं कैसे, माइनस करके आंसर किधर से आ जाएगा, राइट हैंड से, यानी कि अट्ठारह माइनस हम पांच की बात करें तो बी की पोजीशन मिल जाएगी हमें तेरह, किधर से, दाहिने छोर से। क्लियर। चलिए इसी प्रकार जब हम बात करते हैं राइट प्लस लेफ्ट की, यानी कि दाएं प्लस बाएं की, जब हमें किसी व्यक्ति की पोजीशन दाहिने छोर से दी गई हो, मान लेते हैं व्यक्ति ए पोजीशन दी गई है पंद्रह और एक दूसरा व्यक्ति इसके बाईं ओर बैठा हो, मान लेते हैं हमने कहा ये एक व्यक्ति है बी जिसकी पोजीशन क्या है, fifth to the left of A, यानी कि ए के बाईं ओर पांचवें स्थान पर, इट मींस इनके बीच में व्यक्तियों की संख्या हो जाएगी कितनी, चार। अब जब हम बात करेंगे बी की पोजीशन की तो बी की पोजीशन हमें मिल जाएगी प्लस करके, और किधर से मिल जाएगी, तो मिल जाएगी हमें दाहिने छोर यानी कि राइट एंड से। क्लियर। इसी प्रकार जब हम बात करते हैं लेफ्ट प्लस राइट की, लेफ्ट प्लस राइट की, यानी कि हमने कहा किसी व्यक्ति की पोजीशन बाएं छोर से कितनी दी गई है, यहाँ पे बना लेते हैं, हमने कहा किसी व्यक्ति की पोजीशन बाएं छोर से दी गई है बीसवीं, व्यक्ति है आपका ए, और बी बैठा है ए के दाहिनी ओर आठवें स्थान पर, इट मींस इनके बीच व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, सात, और ये हो जाएगा आपका बी। तो जब हम बात करेंगे बी की पोजीशन की तो बी की पोजीशन हम लोग याद कर सकते हैं कहां से, लेफ्ट हैंड से, और आंसर आएगा ऐड करके, तो 20 प्लस आठ की हम बात करें तो हो जाएगा अट्ठाईस, यानी कि आंसर आता है लेफ्ट हैंड से, कैसे आता है तो ऐड करके आता है। क्लियर। तो ये हो गई थोड़ी सी बेसिक बात। इसके अलावा भी आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जिनको हम लोग प्रश्नों के साथ साथ समझते हुए चलेंगे, और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात की बात अगर मैं करूं तो सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है आपके लिए स्ट्रक्चर बना पाना। स्ट्रक्चर में आपको कई बार पॉसिबल स्ट्रक्चर भी बनाने होंगे जो कि डायरेक्टली प्रश्न में आपको दिया नहीं गया होगा। क्लियर। चलिए बात करते हैं प्रश्नों की। पहला प्रश्न की आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यूपी जेल पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो आप देख सकते हैं कि इस टॉपिक का अपना एक वेटेज है, अपनी एक इंपॉर्टेंस है। और यहाँ से जैसा कि मैंने कहा, न केवल ऑर्डर एंड रैंकिंग बल्कि अगर मैं बात करूं तो सिटिंग अरेंजमेंट का बेसिक कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे आपको डेवलप होता हुआ दिखाई देगा। तो यदि मैं बात करूं यहाँ पर प्रश्न की तो बोला है इन नॉर्थ फेसिंग रो, यानी कि एक उत्तर की ओर मुख किए हुए पंक्ति की हम बात कर रहे हैं जिसमें क्या बैठे हुए स्टूडेंट्स हैं।
Vikram is fourteen from the left end, यानी कि विक्रम की अगर हम बात करें तो बाएं छोर से विक्रम का स्थान कितना है, चौदहवां है, यानी कि फोर्टीन्थ है। क्लियर। इसके बाद यदि मैं बात करूं तो बोला गया है Chandan is seventeenth from the right end. तो चंदन की अगर हम बात करें तो चंदन के बारे में जानकारी कि चंदन का पोजीशन क्या है, सेवनटीन्थ है, कहां से, दाहिने छोर से। अब हमें नहीं पता है कि चंदन जो है वो विक्रम के कहाँ होगा, बाईं ओर होगा कि दाईं ओर होगा, यानी कि ये ओवरलैपिंग का केस बनेगा या फिर ओवरलैपिंग का केस नहीं बनेगा, यहां से हमें कोई भी जानकारी नहीं मिल रही है। आगे की यदि मैं यहाँ पे चर्चा करूं दी गई जानकारी की, तो बोला है there are seven students between Vikram and Priyesh, यानी कि विक्रम और प्रियेश के बीच में सात स्टूडेंट्स है। तो ध्यान दीजिए इसका स्ट्रक्चर दो प्रकार से बनाया जा सकता है, एक तो ये हो गया और एक और जो बनाया जा सकता है इसकी यदि मैं चर्चा करूं तो ये हो जाएगा आपका विक्रम, जिसकी पोजीशन हमें दी गई थी कितना, fourteen from the left end. Clear. अब इसके बीच में यानी कि इसके पहले यदि मैं बात करूं तो इसके पहले व्यक्तियों की संख्या कितनी है, तेरह, जिनमें से बोल रहा है सात व्यक्ति विक्रम और प्रियेश के बीच हैं। तो इस प्रकार अगर मैं इसको बनाऊं तो ये हो जाएगा प्रियेश, यानी कि विक्रम से पहले कुल व्यक्तियों की संख्या थी तेरह, जिनमें सात और एक आठ ये हो गया। इट मीन्स प्रियेश के पहले बाईं ओर जब हम बात करेंगे तो पांच व्यक्ति बैठे होंगे। और जो दूसरा केस इसका बनाया जा सकता था वो इस प्रकार से कि यहां पर हो गए सात व्यक्ति और ये हो गया प्रियेश। तो हमें दोनों स्ट्रक्चर बनाते हुए चलना है। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला है who is equidistance to Chandan, यानी कि अगर हम प्रियेश की बात करें तो वो विक्रम से जितनी दूरी पर है उतनी ही दूरी पर चंदन से भी है। इट मीन्स प्रियेश और चंदन के बीच भी सात व्यक्ति बैठे होंगे, यानी कि ये हो जाएगा कौन, आपका चंदन, ये हो जाएगा आपका चंदन। और चंदन की पोजीशन की यदि मैं बात करूं, चलिए, तो चंदन की पोजीशन यहां पर आपको दी गई थी राइट हैंड से कितनी, सेवनटीन्थ। क्लियर। और यहां पर प्रियेश और विक्रम के बीच सात व्यक्ति बैठा पाना संभव नहीं, इसलिए ये वाला केस हो जाएगा आपका कैंसिल। अब यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो पूछा है find how many students are there in the row, यानी पंक्ति में बैठे हुए व्यक्तियों की कुल संख्या में बतानी है। तो चंदन की पोजीशन यदि राइट हैंड से सेवनटीन है, इट मीन चंदन के दाहिनी ओर व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, सोलह हो जाएगी। क्लियर। अब आपको क्या करना है, सबको ऐड कर देना है। तो यहां तक मिल गए चौदह व्यक्ति, इसके बाद मिल गए सात व्यक्ति, कितने हो गए इक्कीस, फिर मिल गए आपको प्रियेश कितने हो गए बाईस, फिर मिल गए आपको सात व्यक्ति कितने हो गए उनतीस, फिर मिल गए आपको चंदन कितने हो गए तीस, और चंदन के बाद यानी कि दाहिनी ओर कितने व्यक्ति थे, सोलह व्यक्ति थे, तो व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो कितना हो जाएगा फोर्टी सिक्स। क्लियर। तो अगर आपको स्ट्रक्चर बनाना आता है तो आप आसानी से प्रश्नों को हल कर सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है Ravi is seventh rank ahead of Sumit in a class of 39, यानी कि अगर हम उनतालीस व्यक्तियों की या उनतालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा की बात करें तो जो रवि का रैंक है वो क्या है, सुमित के रैंक से सात रैंक आगे है। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला है Sumit is ranked seventeenth from the last, तो ये हो गई उनतालीस बच्चों की एक क्लास जिसमें सुमित का स्थान अगर हम लास्ट से बात करें तो कितना है, सेवनटीन्थ है। इट मीन्स सुमित के दाहिनी ओर व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, सोलह, और सुमित के बाईं ओर व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, बाईस। और बोला गया था कि रवि की जो रैंक है वो सात रैंक आगे है सुमित से, तो इट मीन्स यहाँ पर छह व्यक्ति हो जाएंगे और ये हो जाएगा आपका रवि। और हमें पता है कि सुमित के आगे यानी कि सुमित के बाईं ओर कितने व्यक्ति थे, बाईस व्यक्ति थे। बाईस की अगर हम बात करें तो बाईस में से छह और एक सात निकाल दिए तो यहाँ पर व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, पंद्रह। यानी कि रवि के बाईं ओर व्यक्तियों की संख्या कितनी हो गई, पंद्रह, या हम बोल सकते हैं पंद्रह व्यक्तियों का जो रैंक है वो क्या है, रवि से आगे है। प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पे पूछा है Ravi is rank from the first, यानी कि रवि की रैंक यहाँ पर हम स्टार्टिंग से यदि पूछें तो पंद्रह के बाद आएगा रवि का नंबर, यानी कि रवि की रैंक की हम बात करें तो कितनी हो जाएगी, सोलहवीं। ऑप्शन की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Next question Punjab police SI 2016 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। बोला जा रहा है in a row of girls Chetna is seventh from the right. लड़कियों की एक पंक्ति में चेतना का स्थान दाहिने छोर से कितना है, सातवां है, तो ये हो गई चेतना, पोजीशन हो गई सात। चेतना के दाईं ओर व्यक्तियों की अगर हम बात करें तो कितने हो जाएंगे, छह। आगे की यदि मैं बात करूं and Neelam is fifteenth from the left, और नीलम की रैंक कितनी है, बाएं से पंद्रहवीं है। और सबसे ज्यादा इस पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी बनती है आपकी परीक्षा में पूछे जाने की। और यहां पर थोड़ा सा मैं आप लोगों के साथ में कॉन्सेप्ट शेयर करूंगा, ठीक है। तो समझिए ओरली कैसे इस क्वेश्चन को हम लोग बना सकते हैं, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो अगर मैं बात करूं यहां पर सबसे पहले तो ये कैसे डिसाइड करेंगे कि चेतना की रैंक हो गई सेवेंथ फ्रॉम द राइट और नीलम की रैंक हो गई फिफ्टींथ फ्रॉम द लेफ्ट. अब ये कैसे डिसाइड करेंगे कि ये ओवरलैपिंग का केस बन रहा है या फिर ओवरलैपिंग का केस नहीं बन रहा है, तो ये हमें पता चलेगा पोजीशन इंटरचेंज करने के बाद वाली दी गई पोजीशन से। तो बोला जा रहा है if both of them exchange their positions, यानी कि दोनों यदि अपना स्थान आपस में क्या कर लेते हैं, बदल लेते हैं, then Chetna becomes twentieth from the right. तो ध्यान दीजिए ये राइट से इसका पोजीशन जो है पहले की अपेक्षा क्या हो जा रहा है, बढ़ जा रहा है। तो कब बढ़ेगा, जब दूसरा व्यक्ति इसके कहां बैठा होगा, बाईं ओर बैठा होगा। इट मीन्स यहां पर ओवरलैपिंग का केस नहीं बनेगा। यानी कि अगर हम नीलम की बात करें तो नीलम कहां बैठी होगी, चेतना के बाईं ओर बैठी होगी। क्यों? क्योंकि दाहिने से जब हम बाएं करेंगे तो वैल्यू मिलती है हमें ऐड होकर के। यानी कि जब हम बात करेंगे किसकी, नीलम की, तो नीलम की पोजीशन आपको दिया गया था कितना, फिफ्टींथ फ्रॉम द लेफ्ट.
अब जब इन दोनों ने क्या कर दिया, पोजीशन को इंटरचेंज कर लिया, यानी कि यहाँ पे चेतना आ गई और यहाँ पर नीलम चली गई। इट मीन्स अब बोला जा रहा है कि जो चेतना की पोजीशन थी वो कितनी हो जा रही है, ट्वेंटियथ हो जा रही, कहाँ से, राइट से। और ये जो फिफ्टींथ पोजीशन दी गई थी ये पहले नीलम की पोजीशन कहाँ से दी गई थी, लेफ्ट से दी गई थी। क्लियर? अब समझिए, जब भी आपको इस प्रकार का पोजीशन इंटरचेंज पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिले तो आपको कैसे ओरली आंसर निकालना है। तो यहाँ पर तीन प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। एक पूछी जा सकती है मिड वैल्यू, यानी कि दोनों के बीच बैठे व्यक्तियों की संख्या। एक पूछा जा सकता है आपको टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स, और एक जो सबसे ज्यादा आपसे पूछेगा वो पूछेगा दूसरे व्यक्ति की पोजीशन कहाँ से, लेफ्ट हैंड से, यानी कि नीलम की पोजीशन कहाँ से, लेफ्ट हैंड से। ठीक है, तो पोजीशन ऑफ सेकंड पर्सन, ठीक है, यानी कि दूसरे व्यक्ति की पोजीशन। क्लियर? तो यहाँ पर तीनों ही प्रश्नों का उत्तर हम ओरली कैसे निकालेंगे इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो इसकी जगह अगर हम मान लेते हैं ए और बी, या फिर चलो सी और एन ही रहने देते हैं। कॉन्सेप्ट की अगर हम बात करें तो ए बी करके आप उसको समझ सकते हैं। तो जब भी इस प्रकार का आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो जितने का इंक्रीमेंट पहले व्यक्ति की पोजीशन में होगा, यानी कि सात से हो जा रहा है कितना, बीस, यानी कि कितना जुड़ रहा है, तेरह, उतने का ही इंक्रीमेंट दूसरे व्यक्ति की पोजीशन में भी होगा। यदि यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछ ले, लेता what will be the new position of Neelam from the left end, यानी कि नीलम की बाईं छोर से नई स्थिति कितनी हो जाएगी, तो अगर तेरह बढ़ रहा है सी के पोजीशन तो तेरह ही बढ़ेगा किसका, एन का पोजीशन, यानी कि पंद्रह प्लस तेरह की बात करते हैं तो आंसर क्या बनता, अट्ठाईस, यानी कि इस क्वेश्चन के लिए आंसर क्या बन जाता, अट्ठाईस। इसी प्रकार यदि इन दोनों के बीच बैठे व्यक्तियों की संख्या पूछे तो पहले अगर हम बात करें राइट हैंड से पोजीशन थी सात और अभी राइट हैंड से पोजीशन कितनी है, बीस, यानी कि दोनों पोजीशन आपको राइट हैंड से ही देखने को मिल रही। तो यहाँ पर एक बात आप लोग नोट करके लिख लीजिए, जब हमें किसी भी पंक्ति में दो पोजीशंस एक ही एंड से पता हो, दो पोजीशन एक ही एंड से पता हो, तो उनमें बैठे व्यक्तियों की संख्या यानी कि उनके बीच बैठे व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, दोनों का डिफरेंस माइनस वन। जैसे अगर मैं इंग्लिश अल्फाबेट की बात करूं, मैंने कहा एल की पोजीशन होती है बारह, ओ की पोजीशन होती है पंद्रह, तो दोनों के बीच में नंबर ऑफ लेटर्स कितने आएंगे, तो आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों का आंसर आ जाएगा तीन। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग बताइए कि वो तीन लेटर कौन कौन से होंगे। तो मैंने कहा स्टार्टिंग से इसकी पोजीशन कितनी है बारह और इसकी पोजीशन कितनी है पंद्रह, और मैंने कहा इनके बीच जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे वो कितना हो जाएगा, दोनों का डिफरेंस माइनस वन। तो दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा तीन, और इनके बीच एलिमेंट केवल और केवल आपको दो देखने को मिलेंगे, कौन कौन से हो जाएंगे, एम और एन। क्लियर? उसी प्रकार यहाँ पर चंदन चेतना की पोजीशन कितनी थी, सात थी राइट हैंड से, और अभी इस अगर पोजीशन की बात करें तो कितनी है, ये बीसवीं पोजीशन है किधर से, राइट हैंड से। तो दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, तेरह का हो जाएगा, और एक घटा देंगे तो बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, बारह। यानी कि सात के बाद मिल गए बारह व्यक्ति तो कितने हो गए उन्नीस, और फिर उसके बाद ये यहाँ पे आ जाएगी तो हो जाएगी बीसवां पर्सन, यानी कि हो जाएगा कितना, बीस। क्लियर?
तो एक ही एंड से दो पर्टिकुलर पोजीशन का डिफरेंस माइनस वन करने से आपको मिल जाएगी मिड वैल्यू। और अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स की, तो एक पर्सन की प्रीवियस पोजीशन प्लस दूसरे पर्सन की न्यू पोजीशन, यानी कि अगर हम बात करें नीलम की प्रीवियस पोजीशन थी पंद्रह, चेतना की न्यू पोजीशन है कितनी बीस, दोनों को ऐड करके माइनस का वन कर देना है। क्यों? क्योंकि इस पर्टिकुलर पोजीशन को हम दो बार काउंट कर रहे हैं, एक बार तो पंद्रह में काउंट कर ले रहे हैं और एक बार बीस में काउंट कर ले रहे हैं। तो व्यक्तियों की कुल संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, previous position plus new position minus one, यानी कि पंद्रह और बीस कितना हो जाएगा पैंतीस, माइनस का एक कर दोगे तो कितना आ जाएगा चौंतीस, यानी कि थर्टी फोर। फिलहाल अगर मैं बात करूं, यहाँ पर आपसे पूछा गया how many girls are there in the row, पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या, तो यहाँ पर कुल व्यक्तियों की संख्या हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, यानी कि थर्टी फोर। क्लियर? चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है Rohit, Rohan and Rani are three friends standing in a queue to pay their fees the administrative, in the administrative office. किसी पंक्ति में खड़े हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस के फी पे, के पेमेंट के लिए, ठीक है। Rohit stands ninth from the beginning. Starting से अगर हम बात करें रोहित की, तो रोहित की पोजीशन कितनी है, नाइन्थ है। इसके आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं, देखो जो जानकारी यहां पर अगर आपको फिक्स होती हुई नहीं दिखाई देगी तो उसको एज एन इंफॉर्मेशन आप क्या करेंगे, नोट डाउन करके लिख लेंगे। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला जा रहा है Rani is fourteen from the end, और रानी की पोजीशन कितनी है, लास्ट से फोर्टीन है, तो यहां पर हम रानी को फिक्स नहीं कर सकते, तो इसको हम क्या करेंगे, अलग से लिख लेंगे। यानी कि राइट हैंड से अगर हम रानी की पोजीशन की बात करें तो कितनी है, फोर्टीन है। क्लियर? आगे की यदि मैं बात करूं तो Rohan and Rani have four students between them. Rohan और रानी के बीच में कितने स्टूडेंट्स है, चार, तो इसको भी हम दो तरीके से बना सकते थे, एक तो इस प्रकार से ये हो गई रानी, चार बंदे हो गए, और ये हो गया आपका रोहन, और या यहाँ पर हो जाता रोहन और ये हो जाती रानी। इसको हमने इस प्रकार से एज एन इंफॉर्मेशन लिख लिया। आगे की यदि मैं बात करूं between them and Rohan and Rohit have five students between them, और रोहन और अगर मैं बात करूं किसकी, रोहित की, तो इनके बीच में कितने व्यक्ति हैं, चार व्यक्ति हैं। तो ध्यान दीजिए, सॉरी पांच व्यक्ति हैं। तो जब हम बात करेंगे रोहन और रोहित के बीच में पांच व्यक्ति हैं, तो इसके, इसको भी हम दो प्रकार से यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, तो पहला व्यक्ति था आपका कौन, रोहित, ये कौन था, रोहित। तो एक और हम यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाते हैं किसके लिए, रोहित के लिए। पोजीशन कितनी है, नाइन्थ है। तो यहाँ पर अगर हम बना ले पांच व्यक्ति और इसको हम बना लें किसको, रोहन को, जैसा कि आपको आगे दिया गया है। क्लियर, ये हो जाएगा रोहन। अब यहाँ पर हम इधर यानी कि रोहन के बाईं ओर हम रानी को नहीं बैठा सकते, क्यों? क्योंकि अगर हम यहाँ पर चार व्यक्ति लेंगे तो पांचवा व्यक्ति कौन हो जाएगा आपका, रानी हो जाएगी, यानी कि हम बात करेंगे किसके, रोहित के जस्ट बाद वाले व्यक्ति की, यानी कि रोहित के जस्ट बाद कौन हो जाएगी, रानी हो जाएगी। जबकि आगे की इंफॉर्मेशन में आपको क्या दिया गया है, Rani is twentieth from the beginning, Rani की रैंक कितनी है, ट्वेंटियथ है, यानी कि यहाँ पे अगर हम रानी को बैठा लेते हैं तो रानी की रैंक बन जाएगी कितनी, दस। क्लियर। तो यहाँ पर मैं दो केसेस की बात कर रहा हूँ, तो एक केस ये हो गया और एक केस ये हो सकता था कि यहाँ पर हम बैठा लेते कितने, चार व्यक्तियों को, सॉरी पांच व्यक्तियों को, क्योंकि बोला गया था रोहित और रोहन के बीच में पांच व्यक्ति हैं, तो ये हो जाएगा आपका कौन, रोहन। और यहां से भी अगर हम चार व्यक्ति के बाद रानी को बैठाते हैं तो भी रानी की रैंक स्टार्टिंग से बीस बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि ये केस तो आपका बनेगा ही नहीं। इस केस की यदि मैं चर्चा करूं तो यहाँ पर देखो रानी की रैंक हमें कितना बनाना है, स्टार्टिंग से बीस बनाना है, यानी कि यहाँ तक हो गए नौ व्यक्ति, नौ के बाद हो गए कितने, पांच व्यक्ति, यानी कितने हो गए चौदह। इसके बाद रोहन की रैंक की हम बात करें तो कितने हो गए पंद्रह व्यक्ति। फिर रोहन और रानी के बीच चार व्यक्ति थे, चार व्यक्ति ये हो गए, यहाँ पे हम बना लेते किसको, रानी को, तो रानी की रैंक स्टार्टिंग से कितनी हो जाएगी, बीसवीं हो जाएगी, और लास्ट से कितनी दिया है, फोर्टीन्थ, तो लास्ट से हो गई फोर्टीन्थ, यानी कि रानी की अगर हम दाईं ओर की बात करें तो कितने व्यक्ति हो जाएंगे, तेरह व्यक्ति हो जाएंगे। अब हम बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की। प्रश्न की यदि हम बात करें तो बोला है then who will be fifteenth from the beginning, यानी कि किसकी रैंक स्टार्टिंग से पंद्रहवीं है। तो ये हो गया नौ, नौ के बाद पांच चौदह और एक यानी कि पंद्रह, पंद्रहवीं रैंक किसकी है, रोहन की है, तो आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Clear. Structure आपको बनाना आना चाहिए, प्रश्न कितना भी लंबी हो आसानी से आप बना पाएंगे। यूपी पुलिस एसआई 2021 में पूछा गया प्रश्न है, is ninth from the right end, E की पोजीशन राइट एंड से कितनी है, नाइन्थ। आगे की यदि मैं बात करूं, if E shifted six places to the left, यानी कि अगर ये अपने छठवें अच्छे स्थान क्या होगी, बाईं ओर खिसक गया तो बीच में व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, पांच हो जाएगी। तो बोला है then E will be at the extreme end, यानी कि ई अपने कहां पहुंच जाएगा, एक्सट्रीम लेफ्ट में पहुंच जाएगा, यानी कि ई के बाद फिर कोई भी व्यक्ति नहीं है। पूछा क्या है, how many person are there in the row, पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है, तो यहाँ तक व्यक्ति हो गए थे नौ, नौ के बाद हो गए पांच, कितने हो गए चौदह, और एक अगर हम बात करें तो हो गए कितने, पंद्रह, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। चलिए अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है person A is standing exactly between P and Q. तो ध्यान दीजिए, पी की अगर हम बात करें तो ये पी हो गया, ये क्यू हो गया, यहाँ पर ए बैठा सकते हैं, यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये क्यू हो गया, ये पी हो गया, यहाँ पर हम ए बैठा सकते हैं। और क्यू और ए या फिर पी और ए के बीच में कितने व्यक्ति हैं ये हम बोल नहीं सकते, क्योंकि एग्जैक्टली मिड का मतलब यहाँ पर ओनली ए बैठा ऐसा नहीं बोला गया, ठीक है। यहाँ पर पी और क्यू के बीच में केवल ए बैठा ऐसा नहीं बोला गया, यानी कि यहाँ पर अगर हम एक व्यक्ति रख दें, यहाँ पर एक व्यक्ति रख दें तो भी ए एग्जैक्टली मिड में है, यहाँ पर हम दस व्यक्ति रख दें, यहाँ पर हम दस व्यक्ति रख दें तो भी ए क्या है आपका एग्जैक्टली मिड में है। तो बात करेंगे आगे दी गई जानकारी की।
आगे दी गई यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला है P is eighteenth from the front, यानी कि P की पोजीशन की अगर हम बात करें तो फ्रंट से कितना है, एटीन्थ पोजीशन पर है, यानी कि हो गई अट्ठारहवीं पोजीशन। और यहां पर भी अगर हम बात करें P की तो ये पोजीशन कितनी हो गई, अट्ठारहवीं हो गई। क्लियर, दोनों केसेस यहां पर बन सकते हैं। आगे की यदि मैं बात करूं, and Q is twelfth from the end, और Q की अगर हम बात करें तो लास्ट से कितना है, बारहवां है, ये हो गई बारहवीं पोजीशन। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो Q की पोजीशन हो गई कितनी, बारहवीं, कहां से, राइट से। क्लियर। चलिए आगे की अगर हम बात करें, P and A have two persons between them. P और A की बात करें तो दो व्यक्ति हैं, यानी कि यहाँ भी दो व्यक्ति हो जाएंगे, यहाँ भी दो व्यक्ति हो जाएंगे, यहाँ भी दो व्यक्ति हो जाएंगे और यहाँ भी कितने हो जाएंगे, दो व्यक्ति देखने को मिलेंगे। What is the total number of people in the queue. अब देखिए यहाँ पर आपके पास दो विकल्प बनेंगे और हम यहाँ पर दिए गए विकल्पों के अकॉर्डिंग चुनेंगे। अगर यहाँ पर आपको सी एन डी का ऑप्शन दिया गया होता है कैनॉट बी डिटरमाइंड, तो आप उस ऑप्शन के साथ जाते। आइदर और का ऑप्शन दिया होता तो आप उस ऑप्शन के साथ जाते। फिलहाल यहाँ पर हमें दिए गए विकल्पों में से एक ऑप्शन को क्या करना है, चुनना है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर कुल व्यक्तियों की संख्या की, तो पहले वाले विकल्प के साथ, पहले वाले स्ट्रक्चर के साथ यदि हम जाते हैं, पहले वाले यदि हम स्ट्रक्चर के साथ जाते हैं तो देखिए यहां तक हो गए कितने व्यक्ति, 18 व्यक्ति। 18 के बाद मिले दो व्यक्ति, कितने हो गए 20, 20 के बाद एक 21, 21 दो 23, 23 और 12 की अगर हम बात करें तो कितने हो गए 35, यानी कि एक विकल्प यहां पर आपको 35 देखने को मिल रहा है। क्लियर। अगर हम इस वाले स्ट्रक्चर के साथ जाते तो, तो हमने कहा इसकी पोजीशन कितनी है, 12वीं है, यानी कि इसके दाहिनी ओर कितने व्यक्ति बैठे होंगे, 11 व्यक्ति बैठे होंगे, जिनमें से दो ये हो गया, तीसरा ये हो गया और दो इनको मिलाएंगे तो 5 और एक ये 6, और इसके बाद कितने व्यक्ति मिल जाएंगे, 5। तो 18 और 5 की बात करें तो व्यक्तियों की कुल संख्या कितनी मिल जाती है हमें, 23 मिल जाती है, जो कि किसी भी दिए गए विकल्प में हमें देखने को नहीं मिल रहा है। इट मीन्स यहाँ पर हम जाएंगे ऑप्शन नंबर बी के साथ। तो मैंने कहा पॉसिबल स्ट्रक्चर पर भी आपकी कमांड होनी चाहिए, पॉसिबल स्ट्रक्चर आपको बनाना आना चाहिए, कैसी कंडीशन देने पर आपके कौन-कौन से पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं, इसकी जानकारी, इसका ज्ञान आपको होना आवश्यक है। क्लियर। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। पंजाब पुलिस एसआई 2016 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। बोला जा रहा है there are 5 books A B C D E and E placed on the table. तो देखिए ऑर्डर एंड रैंकिंग में आपको इस प्रकार से भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर हम किस प्रकार से अप्रोच करेंगे, अगेन दी गई जानकारी के आधार पर हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर को बनाते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर यदि मैं बात करूं तो 5 बुक्स आपको दी गई हैं। If A is placed below E, यानी कि ए की अगर हम बात करें तो ए कहाँ है, ई के नीचे है। अब केवल ए ही ई के नीचे ऐसा नहीं बोला गया, तो इस बात को आपको ध्यान से समझना है। यानी कि लैंग्वेज की अगर मैं बात करूं तो लैंग्वेज आपका रीजनिंग सब्जेक्ट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अगर आपका लैंग्वेज पर कमांड नहीं है तो आप प्रश्नों में गलतियां करेंगे।
तो इसको हम इस प्रकार से यहाँ पर लिख सकते हैं। आगे की यदि मैं जानकारी की बात करूं तो बोला है C is placed above D, C कहाँ है, डी के ऊपर रखा गया, तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। B is placed below A, B कहाँ है, ए के नीचे है, तो बी को रख लेते हैं ए के नीचे। आगे की अगर हम जानकारी देखें तो यहाँ पर लिखा है and D is placed above E, और डी कहाँ है, ई के ऊपर, इट मीन्स ये हो जाएगा डी, ये हो जाएगा सी। ये पांच बुक्स का आपका सीक्वेंस बन करके क्या है, तैयार है विद इन सेकेंड चुटकियों में, ठीक है। तो पूछा जा रहा है then which of the following book touches the surface of table, कौन सी बुक जो टेबल है उसकी सतह को छू रही है, तो ऑब्वियस सी बात है सबसे नीचे वाली बुक छुएगी, तो यानी कि आंसर की हम बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की, M is elder than N, यानी कि एम क्या है, एन से बड़ा है, तो इस प्रकार हम लिख लेंगे। फिर आपको बोला है X is elder than Y, X क्या है, वाई से बड़ा है, तो इस प्रकार से लिख लेंगे। और बोला है बट यंगर देन जेड, यानी कि एक्स क्या है, वाई से तो बड़ा है लेकिन जेड से क्या है, छोटा है, तो इस प्रकार से हमने लिख लिया। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है N is younger than Y, N क्या है, वाई से छोटा है, यानी कि ये हो जाएगा आपका एन। और आगे की अगर हम बात करें तो बोला है and Y is elder than M, और वाई क्या है, एम से बड़ा है, यानी कि फिर से पांच व्यक्तियों का सीक्वेंस आपका बन करके क्या है, तैयार है। बात करेंगे प्रश्न की तो पूछा है हु इज एल्डेस्ट, यानी कि आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जेड। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की, Shanu is taller than Anil, Shanu क्या है, अनिल से लंबा है, यानी कि शानू को रखेंगे अनिल के ऊपर। Raghu is taller than Chandra, Raghu क्या है, चंद्रा से लंबा है, बट शॉर्टर देन बिंद्रा, यानी कि बी से छोटा है। Shanu is shorter than Chandan, Shanu क्या है, चंदन से छोटा है, यानी कि सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो सी आर बी बनकर के हमारा स्ट्रक्चर तैयार है। प्रश्न की अगर हम बात करें तो पूछा है हु इज टॉलेस्ट, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर बिंद्रा, यानी कि बी। ऑप्शन नंबर बी में भी आपको यहाँ पर बृंदा देखने को मिल रहा है, ठीक है, बिंद्रा नहीं था वो बृंदा था। तो आज के सेशन की अगर हम बात करें तो आज हम लोगों ने यहाँ पर चर्चा करी मैथमेटिकल ऑपरेशंस और ऑर्डर एंड रैंकिंग पर बेस्ड प्रश्नों की। तो आने वाले सत्र भी आपके बचे हुए हैं और मैंने जैसा कि स्टार्टिंग में ही बोला कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, यानी कि आपको शुरू से लेकर के अंत तक हमारे साथ बने रहना है, हमारे साथ प्रश्नों का अभ्यास करते चलना है। साथ ही साथ सेशन को लाइक शेयर एंड सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमारा भी मोटिवेशन आपके लिए इसी प्रकार से वीडियोस बनाने के लिए, इस प्रकार के आ-, आने वाले आगामी परीक्षाओं के लिए प्रोग्राम्स लेकर के आने के लिए बना रहे। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में कुछ और अमेजिंग और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स और क्वेश्चंस के साथ। Thank you.